Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशंस कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कॉन्टेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारे जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे प्रोवाइड। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में 22 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम डिस्कस करेंगे। ये सेशन आपको बहुत इंपॉर्टेंट लगेगा, काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। ठीक, Not just these daily, इसी के अलावा देखो मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो हम daily topic wise current affairs की वीडियो डालते हैं ना, आप उन टॉपिक को भी देखा करो, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। ये जो इंडिविजुअल टॉपिक्स की वीडियो होती है ना, बहुत हेल्पफुल रहेंगी, बहुत कनेक्ट तरीके से समझा के अच्छे से कनेक्ट करके चीज़ों को बनाई जाती हैं और बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगी फॉर रिवीजन पर्सपेक्टिव। ठीक है, चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले बात करते हैं NAFED की। NAFED क्या होता है आपका? National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India. इन्होंने अभी रिसेंटली एक MOU साइन किया एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के साथ, ताकि जो मिलेट इनिशिएटिव है ना उसको बढ़ावा दिया जा सके। देखो हम जानते हैं 2023 को international year of the millet घोषित किया गया था, international year of the millets 2023 को कब घोषित किया गया था? 2018 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। अब मिलेट्स हैं तो मिलेट्स को ग्लोबल स्केल पे ले जाने के लिए दूसरे देशों में भी हम ट्रांसपोर्ट कर सकें, इसके न्यूट्रिशियस बेनिफिट्स बताने के लिए और इनसे अलग-अलग डिश बना के उसको प्रमोट करने के लिए अभी NAFED ने MOU साइन किया एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के साथ। ठीक है, याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट। फिर आ जाता है आपका Ministry of Housing and Urban Affairs. इन्होंने अभी एक सिटी फाइनेंस रैंकिंग 2022 का एक पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल पे क्या होगा, जो आपकी अर्बन लोकल बॉडीज है ना, उनकी मॉनिटरिंग की जाएगी, उनको इवेल्युएट किया जाएगा, उनको रिवॉर्ड दिए जाएंगे, उनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा। अब इससे बे-, इसके बेसिस पे क्या होगा, जो अर्बन लोकल बॉडीज है ना वो एक दूसरे के साथ कंपटीशन में आ जाएंगी और बेटर करेंगी एक दूसरे से कि हमें एक दूसरे से आगे बढ़ के चले। इससे क्या होगा, मोटिवेशन मिलेगी ताकि वो और बेटर कर सके। नॉट जस्ट मोटिवेशन, आप देखेंगे यहीं पर एक अपने खुद की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए वो आगे बढ़ के आएंगी। और इससे क्या होगा, जो ये स-, पोर्टल लॉन्च किया है यहाँ पर आपका सारा डाटा प्रोवाइड किया जाएगा। ये आपकी जो फ्यूचर पॉलिसीज बनाई जाएंगी ना अर्बन लोकल बॉडीज के द्वारा, तो फ्यूचर प्लानिंग में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। फिर यहीं पर हम देखें तो ये कुछ पैरामीटर्स पे बेस्ड रहेगा। तीन पैरामीटर्स रहेंगे बेसिक बेसिक, वो है resource mobilisation, expenditure performance and fiscal governance. फिर इसी में आप देखेंगे चार कैटेगरीज में इसको बांटा गया है, above 4 million, between 1 to 4 million, ten one hundred thousand से 1 million and less than 100,000, इन कैटेगरीज में इसको डिवाइड किया गया। ठीक, तो ये आप बेसिक जनरल आइडिया दे सकते हैं। जैसे कोई डैशबोर्ड होता है ना, जैसे आप स्कूल में आप होते थे या कॉलेज में तो रैंक आती थी, तो उसी हिसाब से यहाँ पर अर्बन लोकल बॉडीज़ की रैंकिंग की जाएगी एंड उसके बेसिस पे उनको मोटिवेशन मिलेगा कि हमें आगे बढ़ के आना है, एक दूसरे से सामने आना है। साथ ही साथ वो अपनी जो करंट प्रोग्रेस है उसको मॉनिटर कर पाएंगे थ्रू दिस पोर्टल।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है African Union and AIEF. African Union and AIEF इनके द्वारा अभी रिसेंटली एक एमओयू साइन किया गया to build cooperation in which sector. तो देखो अफ्रीकन यूनियन तो हमने देख ही लिया, AIEF क्या होता है? African India Economic Foundation. I repeat, Africa India Economic Foundation. तो इन दोनों के बीच में एक एमओयू साइन किया गया to build cooperation in which sector. किस सेक्टर में कॉर्पोरेशन बिल्ड करने की बात की कि मिलके हम काम करेंगे, वो रहेगा आपका एमएसएमई सेक्टर। ठीक है, यहीं पर आपकी जो प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर्स हैं अफ्रीकन कंट्रीज की, इंडिया और अफ्रीका और इंडिया में एक दूसरे के साथ मिलके आगे बढ़ने की बात की गई, एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करने की यहाँ पे बात की गई, ताकि एक दूसरे के साथ आप मिलके आगे बढ़ेंगे तो बिजनेस में और ग्रोथ देखने को मिलेगी। ठीक है, अगर अफ्रीकन यूनियन की बात करूं, ये ऑफिशियली एस्टेब्लिश की गई थी जुलाई 2002 में डरबन में। ठीक, so coming back, remember African Union and AIEF इनके बीच में एमओयू साइन हुआ to build cooperation in the MSME sector. Next, Prime Minister Narendra Modi और यहाँ पर देख सकते हैं शेख हसीना, ये प्राइम मिनिस्टर हैं बांग्लादेश की। तो इन दोनों प्राइम मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया है cross border energy pipeline IBFP। ये है इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन। ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ये पाइपलाइन रहेगी, ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के लिए, और ये ऐसा पहला जॉइंट वेंचर रहेगा या फिर ऐसा पहला जॉइंटली प्रोजेक्ट है बिटवीन इंडिया एंड बांग्लादेश, और इंडिया के लिए ऐसा इलेक्ट्रिसिटी का ये सेकंड प्रोजेक्ट रहेगा। ठीक, फिर अगर मैं बात करूं इंडिया में सिलीगुड़ी से, सिलीगुड़ी जो कि वेस्ट बंगाल में है, यहां से लेके आपका बांग्लादेश में दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट तक रहेगा। ठीक है, जो कि बांग्लादेश में है। इंडिया में अगर मैं बात करूं, यही आपका 5 किलोमीटर तो रहेगा सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल में, और ये बांग्लादेश में कितना अंदर तक पेनिट्रेट करेगा, 125 किलोमीटर तक पेनिट्रेट किया जाएगा। 346 करोड़ रुपए की लागत से इसको बनाया जा रहा है। ऑलराइट, एंड ये आपका 131.5, जैसे अभी हमने देखा 125 बांग्लादेश में और 5-6 कुछ किलोमीटर इंडिया में ये पाइपलाइन रहेगी। तो ये टोटल पाइपलाइन क्या है, बेसिकली बांग्लादेश को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराने के लिए। और इवन अगर आपको याद हो, कुछ टाइम पहले एक न्यूज़ आई थी कि बांग्लादेश में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी किस ग्रुप के द्वारा, अडानी ग्रुप के द्वारा। मूविंग ऑन, फिर बात करते हैं लेबर 20 की।
एल ट्वेंटी, ये एल ट्वेंटी एक एंगेजमेंट ग्रुप है, इनकी जी ये जी ट्वेंटी के अंडर आते हैं एल ट्वेंटी, ठीक है। जैसे हम जी ट्वेंटी एक ग्रुप ऑफ ट्वेंटी नेशन हो गए, तो उसके अंडर जो इंडिविजुअल डिपार्टमेंट्स होते हैं उनके बाद अलग मीटिंग होती है। तो ऐसे ही एल ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप के भी जो मीटिंग हुई थी अंडर जी ट्वेंटी, वो कहाँ पर हुई थी? पंजाब हरियाणा में हमें देखने को मिली थी। फिर यहीं पे याद रखेंगे दो जॉइंट स्टेटमेंट्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट लॉन्च की गई थी, वो है आपकी joint statement on universalisation of social security and joint statement on women and the future of work, ठीक है। These joint statement इन्होंने अर्ज किया जी ट्वेंटी कंट्रीज को ताकि जो अपने सोशल सिक्योरिटी, पोर्टेबिलिटी एंड जो जेंडर गैप के इश्यूज हैं उसको रिजॉल्व करें जल्दी से जल्दी, ठीक है। और फिर जो ल-, जो आपके लेबर्स हैं उनको, उनके लिए बेटर रूल्स देने के लिए, उनको इक्वलिटी प्रोवाइड करने के लिए, हार्श कंडीशन में उसको काम ना किया जाए, उनके लिए मेडिकल फैसिलिटीज़, फिर उनको जो वेजेस हैं उनके वो भी प्रॉपर होने चाहिए विद द मार्केट स्टैंडर्ड, इन सभी चीज़ों को डिस्कस किया गया। अगर मैं एल ट्वेंटी की बात करूं, एल ट्वेंटी समिट सबसे पहले 2011 में हुई थी ड्यूरिंग द फ्रेंच प्रेसिडेंसी, और इस साल 2023 में एल ट्वेंटी ग्रुप के जो चेयर हैं वो कौन रहेंगे? हिरणमय पांड्या जी। हिरणमय पांड्या जी चेयर रहेंगे एल ट्वेंटी ग्रुप के 2023 में। और जी ट्वेंटी को तो हम जानते ही हैं वसुधैव कुटुंबकम थीम रहेगी। 1 दिसंबर 2022 से लेके 30 नवंबर 2023 तक इन इंडिया के पास प्रेसिडेंसी रहेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है पखाला दिवस। पखाला दिवस किस स्टेट में ऑब्जर्व किया जाता है ये बताओ। देखो पखाला दिवस, पहले तो पखाला जो ही होता है ना, पखाला एक डिश होती है। ये डिश आपकी rice, curd, cucumber, cumin seeds, fried onion, mint leaves, इन सबसे बनाई जाती है, ठीक है। और याद रखेंगे ये जो पखाला दिवस है कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये ओडिशा में सेलिब्रेट किया जाता है। और इस बार 20 मार्च को हमको, हमने ऑब्जर्व किया पखाला दिवस को। यहाँ आप देख सकते हैं it is prepared with rice, curd, cucumber, cumin seeds, fried onions, mint leaves and it is properly served with dry roasted vegetables such as potato, brinjal, spinach और फ्राइड फिश। पखाला दिवस को अब डिक्लेयर किया गया 20 मार्च 2011 को, मतलब फर्स्ट टाइम हमने पखाला दिवस कब ऑब्जर्व किया था? 2011 में। चलिए, और ये कहाँ ऑब्जर्व किया जाता है? ओडिशा में। ओडिशा में ही आपकी मोबस सर्विस आ गई, ओडिशा में ही आपका first Olympic values education programme आ गया। ओडिशा में ही हमने fifteenth edition of F I H men's hockey world cup देखा था। ओडिशा में ही आपका बिगेस्ट हॉकी स्टेडियम रहेगा जो कहाँ पर है? राउरकेला में, बिरसा मुंडा स्टेडियम। और यही आपका जो F I H hockey world cup हुआ था मेंस का, ये राउरकेला एंड भुवनेश्वर में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। Axis bank and Autotrac finance limited, इन दोनों के द्वारा अभी एक को लेंडिंग पैक्ट साइन किया गया ताकि लोन्स को ऑफर किया जा सके किस प्रोडक्ट के लिए। तो नए ट्रैक्टर्स को बाय करना है, अगर फार्मर्स नया ट्रैक्टर बाय करना चाहते हैं तो इनको लोन प्रोवाइड किए जाएँगे एट लो इंटरेस्ट रेट। ये किसके द्वारा? Axis bank and Autotrac finance limited के द्वारा ये एक को लेंडिंग पैक्ट इन्होंने साइन किया। ठीक, यहीं पर आप देख सकते हैं ये अपने जो मॉडल है जो कि they have entered into a strategic partnership under the co lending model through UB dot lend platform. इसके अंदर ये क्या करेंगे, एग्रीकल्चर सेक्टर में बढ़ावे की बात करेंगे। एग्रीकल्चर सेक्टर में ये इंडल्ज होना चाहते हैं ताकि फार्मर्स की इनकम को ये सप्लीमेंट कर सकें एंड उनको लोन्स भी प्रोवाइड करा सकें एट चीप इंटरेस्ट। ठीक है, तो ए एफ एल जो कि है Autotrac finance limited and Axis bank, इन दोनों के बीच में भी एक को लेंडिंग पैक्ट साइन हुआ ताकि ट्रैक्टर्स के फाइनेंस के लिए लोन प्रोवाइड किए जा सकें एट लो इंटरेस्ट। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है according to ministry of finance India की जो जीडीपी है it is likely to grow at what percent. तो 2023-24 के लिए हम देखेंगे, जो मतलब हमारा फिस्कल ईयर 23 हो गया, यहाँ पर इंडिया की जो ग्रोथ रहेगी वो अराउंड 7% की रहेगी। इवन आप डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे वो 6 से 7% के बीच में इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट प्रोजेक्ट कर रहे हैं and this keeps on varying from different organisation to different organisation. आई एक ऑर्गेनाइजेशन मान लो अगर 5.9% कह रही है तो दूसरी 6.6 कह देगी, 6.9 कह देगी। अब जैसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पे 7 का, लेकिन आप समझिए इंडिया जो ग्रो करेगा ना बिटवीन 6 टू 7% ग्रो हमें यहाँ करेगा। इंडिया का फर्स्ट क्वार्टर में 13% आपकी 13 प्लस परसेंट हमें जीडीपी ग्रोथ देखने को मिली थी, फिर वो और थोड़ी रिड्यूस हुई, थर्ड क्वार्टर में और रिड्यूस हुई। रीजन बीइंग मैन्युफैक्चरिंग पे यहाँ पे इफेक्ट पड़ रहा है, इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग कम हो गई है। लेकिन आप स्टिल देखेंगे बाकी कंट्रीज के हिसाब से जब हम पूरे वर्ल्ड का एक जायजा लेते हैं तो पूरे वर्ल्ड में हम देखेंगे डेवलपिंग कंट्री होने के बावजूद भी इंडिया बहुत स्ट्रांग खड़ा हुआ है एंड आने वाले टाइम में इंडिया एक बहुत बड़ा सुपर पावर निकल के सामने आ सकता है। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे इंडिया का जो यूपीआई है, इंडिया का जो करेंसी है Indian rupees, multiple currencies, almost 18 countries ने इंटरेस्ट शो करा है कि हम ट्रेड अपना सेटल करेंगे अब इंडियन रुपीज में, जो कि पहले हम करते थे डॉलर में। तो ये एक डी डॉलराइजेशन की तरफ भी एक स्टेप रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं according to the monthly economic review for February 2023, ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा रिलीज की गई और यहाँ पे इंडियन इकोनॉमी ने भी प्रोजेक्ट किया to grow at 7% in the fiscal year 23 22-23 despite global challenges. Retail inflation is anticipated to decline in accordance with wholesale inflation, which dropped to a 25-month low in January 2023.
ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है NGEL। NGEL and IOCL, इन्होंने साइन किया एक joint venture for setting up renewable energy project. NGEL क्या है आपका? NTPC ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। इन्होंने जॉइंट वेंचर साइन किया इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड से, और IOCL की इलेक्ट्रिसिटी डिमांड को पूरा करने के लिए राउंड द क्लॉक, मतलब 24/7 ये वर्क करते हैं, तो इनकी डिमांड को पूरा करने के लिए और एक ग्रीन एनर्जी पे शिफ्ट करने के लिए ही ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। ठीक, यहीं पर जो NGEL है, NTPC ग्रीन एनर्जी लिमिटेड, ये बिल्ड करेंगे एक renewable generation portfolio worth 60 gigawatts over the next 10 years. Next, किनको ऑनर किया गया है संगीता कलानिधि अवार्ड 2023 से? तो देखो, संगीता कलानिधि अवार्ड अगर हम बात करें तो ये दिया जाता है इन कर्नाटिक लैंग्वेज। कर्नाटिक लैंग्वेज में इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। पहली चीज तो आप यही मार्क करके चलेंगे। ठीक है, क्वेश्चन ऐसे आएगा कि संगीता कलानिधि अवार्ड किस फील्ड की लैंग्वेज में दिया जाता है, किस फील्ड में दिया जाता है, तो ये कर्नाटिक म्यूजिक में दिया जाता है, कर्नाटिक म्यूजिक में दिया जाता है। एक और चीज से पूछा जा सकता है कि जो संगीता, संगीता कलानिधि अवार्ड है ये किस फील्ड का अवार्ड है, तो ये म्यूजिक का अवार्ड है। ठीक है, तो 2023 में बॉम्बे जयश्री, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, बॉम्बे जयश्री, इनको ऑनर किया गया है संगीता कलानिधि अवार्ड 2023 से। ऑलराइट, नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं, अब स्पोर्ट्स की बात करते हैं। हीरो आईएसएल, हीरो आईएसएल क्या है? ये आपका, ये आपका एक स्पोर्ट्स का अवार्ड है। ठीक है, ये एक लीग होती है, ये किसके बीच में खेली जाती है, ये किस स्पोर्ट्स से रिलेट करती है, तो ये फुटबॉल से रिलेट करती है, पहली चीज। ठीक है, 2022-23 में इसका 9th एडिशन हमें देखने को मिला था। Hero ISL, Hero Indian super, super league, ये आपकी 7 अक्टूबर से 18 मार्च के बीच में हुई थी 2022-23 में। एंड इसमें पहली बार एटीके मोहन बगान, ये एक फुटबॉल क्लब है और इन्होंने पहली बार इस हीरो आईएसएल टाइटल को जीत लिया for the first time. Bengaluru football club को इन्होंने फाइनल में हराया और फॉर द फर्स्ट टाइम जो 9th सीजन था हीरो आईएसएल का, हीरो इंडियन सुपर लीग का, जो कि 7 अक्टूबर 2022 से 18 मार्च 2023 तक हुआ, इनके द्वारा जीत लिया गया है। काफी इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट जो अवार्ड्स दिए गए ड्यूरिंग दिस कप, आप इनको नोट कर सकते हैं इफ यू वांट, बट पढ़ना जरूर, वीडियो को पॉज करके एक just go through them once. Alright, चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिर इंडियन आर्चर्स। इंडियन आर्चर्स की टीम ने 10 मेडल जीते हैं एशिया कप 2023 में। अभी एशिया कप हुआ था 2023 आर्चरी का, उनके stage world world ranking tournament के हिसाब से जो हुआ वहां पर इंडिया ने 10 मेडल जीते टोटल, 5 गोल्ड जीते, 4 सिल्वर जीते और 1 ब्रॉन्ज मेडल जीता।
तो नंबर याद रखेंगे, 10 मेडल जीते, 5 गोल्ड, 4 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज। और इंडियन आर्चर्स की टीम ने एशिया कप के दौरान 2023 में ये आर्चरी की फील्ड में जीते हैं ये मेडल। सिमिलरली वीडियो को पॉज कीजिए यहाँ पे और just go through these awards and names and do take a note of जो सिंगल जीते हैं। जैसे गोल्ड के तो ज़रूर याद रखना, इनको नोट कर लो, पूछे जाने के पूरे चांसेस। ऐसे पूछ लेंगे आपसे कि राहुल या फिर रामपाल चौधरी, यह भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, किस फील्ड में जीता है ये? तो ये आर्चरी में जीता है। कहाँ जीता? एशिया कप में जीता। नेक्स्ट फिर बात करते हैं बुक्स की। अनुराग बहर, इन्होंने ऑथर की एक नई बुक जो कि है a matter of the heart education in India. Anurag Bahl की बात करें तो ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के एंड ये फाउंडिंग वाइस चांसलर है अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के। इन्हीं के द्वारा एक नई बुक ऑथर की गई a matter of the heart education in India. ठीक है, this book has 110 stories जो कि हाईलाइट करती है state of education in India beyond main cities. The book is in ode to educators who are shaping the future of our country. इस बुक को पब्लिश किया जाएगा Wendland non fiction books category के अंडर। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट, श्रीमंत कोकाटे, इनकी पहली बुक अभी इंग्लिश में आई है, तो याद रखेंगे छत्रपति शिवाजी महाराज इन्होंने लॉन्च करी। इस बुक को ओरिजिनली ऑथर किया गया था मराठी में, ठीक है, मराठी प्रकाशन के द्वारा ही इसको पब्लिश किया गया था और फिर उसको दिलीप छावन जी के द्वारा इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट कर लिया गया। ठीक है, फिर जो ये ट्रांसलेटेड बुक थी इसको रिलीज किया गया अमोल कोल्हे के द्वारा, जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। Alright, and Shrimant Kokate has written 4 books on Chhatrapati Shivaji Maharaj, which has been widely read and have received rave reviews. Next, when do we observe, अब आ जाते हैं आपके important days पे। When do you observe French Language Day? UN French Language Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? 20 मार्च को हम UN French Language Day observe करते हैं ताकि क्रिएट की जा सके awareness and respect for the history, culture and achievement of each of the 6 official languages of the UN. 20 मार्च को ऑब्जर्व करते हैं फ्रेंच लैंग्वेज डे। ठीक, फिर यहीं पर याद रखेंगे, इसकी अगर मैं थीम की बात करूं तो थीम है 321 million French speakers, billions of cultural content. ये आपका थीम का नाम रहेगा of international UN French language day. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं international day for the elimination of racial discrimination 2023। 21 मार्च को हमको, हमने ये डे ऑब्जर्व किया, international day for the elimination of racial discrimination. ठीक है, 21 मार्च को ये डे ऑब्जर्व किया गया to create awareness To create awareness about और to promote efforts to eliminate all forms of racial discrimination. Discrimination को ख़त्म करने के लिए ही ये डे ऑब्जर्व किया गया ताकि इसकी क्रिया अवेयरनेस क्रिएट किया जा सके एंड लोग डिस्क्रिमिनेट ना करें। 21 मार्च को ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। थीम याद रखेंगे, the urgency of combating racism and racial discrimination 75 years after the adoption of the Universal Declaration of Human Rights. Next, when do we observe World Poetry Day? World Poetry Day कब ऑब्जर्व करते हैं? ये हम आपका 21 मार्च को ऑब्जर्व करते हैं World Poetry Day. Important theme याद रखेंगे, always be a poet even in prose. I repeat, always be a poet even in prose. ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड पोएट्री डे की। और पहली बार वर्ल्ड पोएट्री डे कब ऑब्जर्व किया गया था? 21 मार्च 2000 में। नेक्स्ट, वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम 21 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है and to create awareness about Down syndrome and for the rights and inclusions of wellbeing of the people with Down syndrome. पहली बार आपका अगर हम देखें वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम, ये सॉरी अगर मैं बात करूं वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम की, तो 2023 में हमने thirteenth world Down syndrome, syndrome observe किया और पहली बार कब ऑब्जर्व किया गया? 2010 में। ठीक है, first time it was observed in 2012। Alright, चलिए तो दोस्तों ये थे हमारा सेशन। इसके साथ साथ एक और न्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं। एक चीज़ और, जो ये थीम रहेगी वर्ल्ड, वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम की, यह है with us not for us. और एक और न्यूज़ रह गई है आज की इंपॉर्टेंट, वो है तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा इनका बजट प्रेजेंट किया गया और इनका जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो 30,000 करोड़ से रिड्यूस कर दिया है। किन के द्वारा प्रेजेंट किया गया? पलानिवेल थाइगा रंजन जी के द्वारा इनका प्रेजेंट किया गया, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं तमिलनाडु के। ऑलराइट, और यहाँ पर 7,000 करोड़ रुपए भी अलोकेट किए गए ताकि 1000 रुपये हर महीने दिए जा सकें to the female head of the household. Alright, तो दोस्तों ये था हमारा सेशन आज का। आई होप आपको सेशन पसंद आया। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। NAFED ने साइन किया एक एमओयू एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के साथ to support millet initiative. MOHUM made city finance ranking 2022 portal live ताकि evaluate, recognise and reward urban local bodies. African Union and AIEF ने साइन किया एक MOU to build corporation in the MSME sector. Prime Minister Narendra Modi Sheikh Hasina ने इनॉग्रेट किया पहला cross border energy pipeline I B P, IBFP जो है India Bangladesh friendship pipeline between India and Bangladesh. L twenty labour twenty adopt करेंगी joint statement in the inception meeting अमृतसर, पंजाब, दो यहाँ पे जॉइंट स्टेटमेंट रिलीज की गई थी इंपॉर्टेंट। देन पखाला दिवस ये ओडिशा में सेलिब्रेट किया जाता है और पखाला एक डिश है वहाँ की, 20 मार्च को ऑब्जर्व किया गया। Axis Bank and Autocrat Finance Limited they entered into a co lending pact to offer tractor loans. Ministry of Finance ने मंथली इकोनॉमिक रिव्यू रिलीज किया फरवरी का और यहाँ पे इंडिया की जीडीपी ग्रो करती है seven percent in fiscal year 23 and inflation is to moderate. NGEL and IOCL इन्होंने साइन किया एक joint venture for setting up renewable energy projects. Music Academy Awards की बात करें तो पद्मश्री अवार्डी बॉम्बे जयश्री को ऑनर किया गया फॉर संगीता कलानिधि अवार्ड्स 2023 के लिए। नेक्स्ट हीरो आईएसएल की बात करें तो एटीके मोहन बगान इन्होंने बैंगलोर फुटबॉल क्लब को हरा दिया to won their first ISL title. Indian archers की टीम ने अभी 10 मेडल जीते एशिया कप 2023 आर्चरी स्टेज 1 में, जिसमें से 5 गोल्ड, 4 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज था। अनुराग बहर ने ऑथर की एक नई book a matter of the heart education in India. Shrimant Kokate इनकी पहली बुक इन इंग्लिश आई Chhatrapati Shivaji Maharaj. Then UN French language day 20 March को और ती-, 21 मार्च को 3 डे होते हैं, international day for the elimination of racial discrimination, world poetry day and world Down syndrome day. और इसके बाद हमने देखा कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने अपना बजट प्रेजेंट किया 2023-24 के लिए with a revenue deficit of 30,000 crore rupees. तो दोस्तों ये हो गए हमारे आज की रिवीजन। अब आ जाते हैं कुछ पुराने करंट अफेयर्स रिवाइज करते हैं, जैसे वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे 20 मार्च को, इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस भी आपका 20 मार्च को। फॉर्मूला 1 की बात करें तो सर्जियो पेरेज इन्होंने सऊदी अरेबियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 टाइटल को जीत लिया है। एंड ये सर्जियो पेरेज किस कंपनी के लिए ड्राइव करते हैं? ये रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है बीएनपी परिपास ओपन 2023, कार्लोस अल्कराज इन्होंने सिंगल टाइटल जीत लिया एंड अब ये वर्ल्ड के नंबर 1 प्लेयर बन गए हैं कार्लोस अल्कराज। नेक्स्ट झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन की बात करें तो इन्होंने झारनी योजना पोर्टल लॉन्च किया ताकि लोग यूथ अपने यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन कर सके, अपने स्किल्स को अपडेट कर सके यहाँ पर, एंड उसके बेसिस पे इनको जॉब अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट आ जाता है छठा edition of global recycling day, important है, मार्क करेंगे क्योंकि आजकल आप देखेंगे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, वेस्ट मटेरियल भी बहुत ज़्यादा है, तो ग्लोबल रिसाइकलिंग डे 18 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर इसके बाद कुछ अवार्ड्स देखते हैं। ईएसएफ फाइनेंस बैंक इन्होंने इंक्लूसिव फाइनेंस इंडिया अवार्ड्स को जीता। फिर गवर्नमेंट ने अनाउंस किया Subhash Chandra Bose disaster management awards 2023 के लिए। President Murmu conferred with conferred Pradhanmantri Rashtriya Bal Puraskar. Aska police station of Odisha became the country's number 1 police station. Padma awards 2023 की विनर लिस्ट को अनाउंस कर दिया गया है। प्रेसिडेंट मुर्मू ने अप्रूव किया 412 गैलेंट्री अवार्ड्स को to armed forces personnel. New Zealand to introduce Debbie H medal to honour women cricketers. M Yo ये वो पहले एशियन बन गए हैं to bag Oscar nomination for best actress. ठीक है, तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ अवार्ड्स और ये थे हमारे कुछ important revision current affairs. I hope आपको सेशन पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें और फिर जल्दी से आ जाइए अपने होमवर्क पर। Which state is the key state partner of the international SME convention 2023 के लिए? Next, what is the name of the form of artificial intelligence that can take actions using past data? And third, International Criminal Court has issued an arrest warrant against the president of which country? तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे। आई होप आपको सेशन पसंद आया। अगर आप चाहते हैं हम ऐसा सेशन फ्यूचर में लाते रहें तो वीडियो को लाइक कर दें एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका कैसा रहा सेशन, कैसा लगा आपको हमारा सेशन। ठीक है, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे और कमेंट करेंगे ना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आपके लिए डेली बेसिस पे और बेटर कंटेंट ला सकूं। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
Friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं।
कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official.
In the end friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10.
Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com. And I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.